जय हिंद साथियों, आज शुरुआत करते हैं हम दैनिक जागरण न्यूज़पेपर का एनालिसिस करना। आज की तारीख है 6 दिसंबर 2022 और आज का दिन है मंगलवार। तो हम विस्तृत विश्लेषण करने से पूर्व एक बार देख लेते हैं कि आज हम किन खबरों को देखने वाले हैं। तो हम सबसे पहली खबर देखेंगे जी ट्वेंटी के बारे में और देखने का प्रयास करेंगे कि जी ट्वेंटी की जो अध्यक्षता भारत को मिली है तो आने वाले समय में भारत इस अवसर को किस तरह से बनाने का प्रयास करेगा, तो इसको देखने का प्रयास करेंगे हम। यहीं पर हम जी ट्वेंटी के बारे में देखेंगे कि जी ट्वेंटी ग्रुप क्या है और किस तरह से भारत इसका फ़ायदा ले सकता है। उसके बाद पेज नंबर आठ पर पंजाब में बस्ती खतरे की घंटी, तो इसे आप स्वयं पढ़ने का प्रयास कीजिएगा कि किस तरह से जो पंजाब है उसमें खालिस्तान कट्टरपंथी जो जो ग्रुप है वो किस तरह से अपने सिर उठा रहे हैं। उसके अलावा यहाँ पर आप और भी अन्य समस्या को देखेंगे, तो ये किससे जोड़कर देख सकते हैं हम, तो इंटरनल सिक्योरिटी यानी जिस तरह से जोड़कर देख सकते हैं कि भारत की जो आंतरिक राज्य है उसमें किस तरह की जो समस्या है उनसे वो फेस कर रहे हैं। उसके अलावा आप देख सकते हैं छल बल से मतांतरण को रोकना आवश्यक, तो इसे भी आप देख देख सकते हैं किससे भारत की एकता अखंडता से जोड़कर कि किस तरह से जो मतांतरण है वो भारत की एकता और अखंडता के लिए एक चुनौती बना हुआ है और इसका क्या समाधान हो सकता है आने वाले समय में। फिर उसके बाद हम देखेंगे कि इंडोनेशिया में जो माउंट सेमेरू में जो ज्वालामुखी की घटना घटित हुई है, तो हम यहाँ पर ज्वालामुखी के बारे में देखने का प्रयास करेंगे कि किस तरह से जो ज्वालामुखी घटनाएं घटित होती हैं, यहाँ पर हम इंडोनेशिया के बारे में देखने का प्रयास करेंगे। फिर उसके बाद हम अंत में देखेंगे जलवायु परिवर्तन से किस तरह से जो कृषि है उसको चुनौतियों का सामना पेश कर रही है। यहीं पर हम सॉइल हेल्थ कार्ड है उसके बारे में देखने का प्रयास करेंगे कि वो क्या है और जो पंजाब को लेकर यहाँ पर जो कृषि मंत्री थे उन्होंने क्या कहा है उसको देखेंगे। उसके अलावा पंजाब की जो भौगोलिक स्थिति है उसको भी देखने का प्रयास करेंगे और पंजाब को लेकर ही क्यों ये जो कृषि पैटर्न है या फसल चक्र है उसको लेकर चिंता जाहिर की है, तो उसको देखने का प्रयास करेंगे हम। फिर उसके बाद हम जी ट्वेंटी के बारे में देखेंगे कि जो जी ट्वेंटी है वो क्या है, उसके बारे में कुछ तथ्यों को देखने का प्रयास करेंगे। फिर हम ग्लोबल मैप में देखने का प्रयास करेंगे जी ट्वेंटी कंट्री को। फिर उसके बाद हम टूरिज्म को देखेंगे, जहाँ पर जी ट्वेंटी में टूरिज्म की बात की गई है, तो भारत में किस तरह से संभावना है पर्यटन की, तो उनको देखेंगे हम। तो उनको कुछ इमेजेस से समझने का प्रयास करेंगे कि भारत में किस तरह से अनोखी जो श्रृंखलाएँ मौजूद है, पर्वत श्रृंखला है। उसके अलावा आप स्वयं इमेज पे देखकर अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे। उसके अलावा फिर हम देखने का प्रयास करेंगे कि वोल्केनिक्स यानी ज्वालामुखी घटनाएं किस तरह से घटित होती हैं, उसके कारण क्या है, तो प्लेट टेक्टोनिक को समझने का प्रयास करेंगे हम। कुछ इमेजेस के थ्रू देखेंगे कि उसमें कौन-कौन सी शब्दावलियों का इस्तेमाल किया जाता है, उसको देखेंगे हम। कि आने वाले समय में जो प्रीलिम्स आने वाली है मई अट्ठाईस को, तो उसमें इससे संबंधित जो प्रश्न है या फैक्ट्स हैं वो पूछ सकते हैं डायरेक्ट। तो यहीं पर हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना को भी देख लेंगे कि किस तरह से जो मैग्मा है वो बाहर आता है, फिर लावा बनता है, किस तरह से जो ट्रेंच है उनका निर्माण होता है।
उसके अलावा किस तरह से जो रिंग ऑफ फायर है और जहाँ पर जो फिलीपींस है और उसके अलावा जो आसपास के क्षेत्र है वहीं पर ज़्यादातर ये घटनाएं क्यों घटित होती है ज्वालामुखी की, उनको देखेंगे। फिर यहीं पर हम इंडोनेशिया को देखेंगे, उसके अलावा ट्रेंच को देखने का प्रयास करेंगे, रिंग ऑफ फायर उसको समझने का प्रयास करेंगे। उसके अलावा जहाँ पर हाल ही में जो इंडोनेशिया के जो माउंट सेमेरू में जो ज्वालामुखी आया उसकी लोकेशन को देखेंगे। तो इस तरह से हम जो माउंट सेमेरू में जो ज्वालामुखी आया है उसकी लोकेशन के अलावा और भी चीज़ों को देखने का प्रयास करेंगे। फिर हम देखेंगे पंजाब के बारे में, पंजाब की लोकेशन को देखेंगे, पंजाब की जो फिजिकल मैप है उसको समझने का प्रयास करेंगे, पंजाब में जो एग्रीकल्चर का मैप है उसको देखेंगे हम। फिर उसके बाद सॉइल हेल्थ कार्ड है उसके बारे में देखने का प्रयास करेंगे कि सॉइल हेल्थ कार्ड क्या है, किस तरह से किसानों को मदद कर सकता है। फिर हम इसके ऑब्जेक्टिव जो सॉइल हेल्थ कार्ड स्कीम लाई गई थी तो इसके जो ऑब्जेक्टिव है उसको समझने का प्रयास करेंगे हम। फिर अंत में जाते जाते जिन लोकेशन की हम बात करेंगे उनको गूगल मैप में देखते हुए चलेंगे। आइए शुरुआत करते हैं हमारी पहली खबर से। जी ट्वेंटी की अध्यक्षता ऐतिहासिक, सभी लोग हो एकजुट, तो ऐसा किसने कहा? तो मोदी जी ने कहा। तो इसे किससे जोड़कर देखेंगे पहले हम, तो जी एस टू अंतर्राष्ट्रीय संबंध और ग्लोबल ग्रुपिंग और अफेक्टिंग इंडियाज इंटरेस्ट, यानी भारत के हितों को प्रभावित करने वाली दूसरे देशों की जो नीतियाँ होती हैं, जो राजनीति होती हैं, वो किस तरह से भारत के हितों को प्रभावित करती हैं। तो अभी मोदी जी ने कहा है कि कोरोना महामारी और यूक्रेन संकट से दुनिया जूझ रही है और भारत को एक आशा की भरी नज़रों से दुनिया देख रही है, और ख़ास तौर पर कौन से देश, जो विकासशील देश है, गरीब देश है, वो भारत को एक उम्मीद की नज़र से देख रहे हैं। उन्होंने कहा कि जी ट्वेंटी की बैठकों के दौरान भारत अपनी सांस्कृतिक विविधता और पूर्ण विरासत के माध्यम से दुनिया की मौजूदा समस्याओं के हल का जो है रास्ता वो दिखा सकता है। भारत की विविधता पूर्ण सांस्कृतिक विरासत को दुनिया के सामने रखने के लिए पूरे देश में 200 से अधिक बैठकों का आयोजन किया जाने वाला है। उसके अलावा जो जी ट्वेंटी होगा उससे भारत को क्या फ़ायदा हो सकता है, तो जी ट्वेंटी समूह की अध्यक्षता से एक वर्ष की अवधि में भारत पर्यटन उद्योग को भी नई ऊर्जा दे सकता है। देश के उन पर्यटन स्थलों पर विशेष रूप से ध्यान दिया जाना इस समय जो वैश्विक रूप से कम विख्यात है, यानी मतलब जो कम प्रचलित है उन पर ध्यान देने की संभावना है, ताकि उनमें जो संभावना है उसको और किस तरह से बढ़ाया जा सके वो देखने वाला है। उसके अलावा पर्यटन उद्योग पर ध्यान दिया जाएगा तो उससे क्या होगा कि जो रोजगार सृजन है उसको भी मदद मिलेगी। उसके अलावा आप जी ट्वेंटी है तो इसके आप देखने का प्रयास कीजिए कि one earth one family one future, वसुधैव कुटुंबकम, यानी पूरा परिवार, यानी पूरा विश्व हमारा परिवार है। उसके अलावा देखिए यहाँ कच्छ से लेकर सिलीगुड़ी तक जो शहर है उनमें जो पर्यटन की संभावना उन पर ध्यान दिया जाने वाला है। पूर्वोत्तर पर विशेष रूप से ध्यान दिया जाएगा। तो देश के पूर्वोत्तर राज्यों के पर्यटन स्थलों को जी ट्वेंटी के माध्यम से प्रचारित प्रसारित करने का पर भी जो सरकार है उसका विशेष ध्यान है। यहाँ पर एक नई निवेश की रणनीति बनाई जाएगी कि किस तरह से पर्यटन उद्योग है उसमें जो वैश्विक निवेश है उसको बढ़ाया जा सके, ताकि यहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा इसकी जो संभावना है उनका दोहन किया जा सके। उसके अलावा सरकार की योजना है कि थीम पार्क है, साहसिक पर्यटन है, स्कीइंग क्षेत्र में अधिकाधिक निवेश को प्रोत्साहन करने के भी हैं।
उसके अलावा जी ट्वेंटी के बारे में दे रखा है ये विश्व की उन्नीस सबसे समृद्ध अर्थव्यवस्था और यूरोपीय यूनियन का संगठन है। उन्नीस सौ निन्यानवे में स्थापना के समय भारत इसका सदस्य रहा है। इसमें अमेरिका, चीन, ब्राजील, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, जापान जैसे देश शामिल है। विश्व को भारतीय संस्कृति, इतिहास, पर्यटन की असीमी संभावनाओं से परिचित कराने का जी ट्वेंटी एक सुनहरा अवसर है भारत के पास। ये करके हम भारत को विश्व में एक प्रमुख पर्यटन केंद्र बना सकते हैं। तो जी ट्वेंटी समूह की बैठकों से मध्य में मध्य प्रदेश सहित देशों की होटल इंडस्ट्री और पर्यटनों को एक नई ऊंचाई मिलेगी। तो इस तरह से हमें देखना है कि आने वाले समय में भारत जो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिली है उसका किस तरह से जो अवसर मिला है उसको बनाने में मदद सहायक हो सकता है। तो हम जी ट्वेंटी के बारे में देखते हैं और ये G twenty, what is the G twenty, यानी तो यहाँ पर आप देखिए तो यहाँ पर कितने बी यानी उन्नीस तो देश होगा और एक यूरोपियन यूनियन होगा, तो इनको मिलाकर बनता है जी ट्वेंटी। तो आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पर जो मेजर डेवलप्ड और जो इमर्जिंग इकोनॉमिक्स यानी डेवलपिंग कंट्रीज है वो शामिल है। ये जो जी ट्वेंटी है ये two third of the world population में अपना योगदान देता है। उसके अलावा जो वर्ल्ड ट्रेड है या जो ग्लोबल जीडीपी है उसमें अपना पिचासी प्रतिशत योगदान देता है। आप यहाँ पर भारत को देखिए, जर्मनी को देखिए, Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Japan, Mexico, South Korea, Turkey, UK, USA, South Africa, Saudi Arab, Russia, ये सब इसमें शामिल है। अब यहाँ पर देखिए जी ट्वेंटी नंबर्स, तो कितने सदस्य हो गए, तो बीस सदस्य हो गए। वर्ल्ड पॉपुलेशन में कितना योगदान, तो टू थर्ड, और ग्लोबल जीडीपी में पिचासी प्रतिशत का योगदान देता है। कब फाउंडेड हुआ था, तो उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ था, और दो हज़ार आठ में जो फर्स्ट लीडर मीटिंग हुई थी इसकी, तो यहाँ पर दिखाए गए हैं। उसके अलावा आप देखिए इसको मैप में, तो आप देख पा रहे होंगे कि अफ्रीका से केवल एक ही देश आपको दिखाई दे रहा होगा, तो कौन सा देश है, तो साउथ अफ्रीका है। उसके अलावा देखिए आप यहाँ पर जो गेस्ट कंट्री से अफ्रीका की एक गुइना है, उसके अलावा सेनेगल को दिखाया गया है। उसके अलावा आप इधर आइए तो आप देख पा रहे होंगे ऑस्ट्रेलिया, इंडोनेशिया जो इसके मेंबर्स हो गए। उसके अलावा आप आसियान में देखिए तो आसियान में कौन से देश आपको गेस्ट मेंबर दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पर आपको वियतनाम दिखाई दे रहा होगा, उसके अलावा सिंगापुर। तो ये क्या हो गए, गेस्ट कंट्रीज हो जाते हैं। अब एशिया में आइए तो एशिया में आपको भारत दिखाई दे रहा होगा। उसके अलावा आप देखिए यहाँ पर साउथ कोरिया, चीन, जापान, उसके अलावा रशिया, उसके अलावा आप देखिए टर्की और सऊदी अरब, तो ये मेंबर्स हो जाते हैं किसके, जी ट्वेंटी के। उसके अलावा आप यूरोप में देखिए तो महत्वपूर्ण आपको दिखाई दे रहे होंगे यूके, फ्रांस, उसके अलावा जर्मनी हो गया, इटली हो गया। तो ये कुछ महत्वपूर्ण कंट्रीज है जो जी ट्वेंटी में शामिल है। उसके अलावा दक्षिण अमेरिका में ये तो आपको दो देश दिखाई दे रहे होंगे जो जी ट्वेंटी में शामिल है, तो कौन है, ब्राज़ील और अर्जेंटीना शामिल है। अब आप उत्तरी अमेरिका में आइए तो उत्तरी अमेरिका में आपको जो तीनों देश मौजूद हैं वो तीनों देश जी ट्वेंटी में शामिल है। तो देखिए कनाडा, यूएसए और मेक्सिको तीनों शामिल है। तो इस तरह से यहाँ जब प्रीलिम्स आने वाली है तो उसमें फैक्ट से प्रश्न पूछ सकते हैं कि दक्षिण अमेरिका से कौन सी कंट्री है जो जी ट्वेंटी में शामिल है, अफ्रीका से कौन सी कंट्री है, एशिया की कोई कंट्री देखकर पूछ सकता है कि क्या ये कंट्री जी ट्वेंटी में शामिल है, क्योंकि एक साल तक भारत इसकी अध्यक्षता करने वाला है, तो जाहिर है कि कोई सा भी प्रश्न पूछ सकते हैं हमसे। उसके अलावा आप पर्यटन को देखिए तो आप पर्यटन को देख पा रहे होंगे कि भारत में कितनी महत्वपूर्ण, कितनी सौंदर्यपूर्वक जो स्थल आकृतियाँ मौजूद है। आप मुंबई में देखने का प्रयास कीजिए तो मुंबई में भी आपको बहुत सारी जो पर्यटन से संबंधित संभावना है वो दिख जाएगी। आप इन सब इमेजों से परिचित हैं। आप देखिए कोरल रीफ का यहाँ पर कुछ घाट दिखाए गए हैं, उसके अलावा पठार, उसके अलावा लाल किले को दिखाए गए हैं। तो आप देखिए कि कितनी अनोखी यहाँ पर हिमालय मौजूद है, पठार, मैदान, रेगिस्तान, क्या नहीं मौजूद है हमारे देश में। तो सारी चीज़ों की संभावना भारत में मौजूद है। उसके अलावा टाइगर रिजर्व मौजूद है यहाँ पर। यहाँ पर पर्यटन स्थल को घूमने के लिए मंदिर है, दक्षिण के, साउथ के, उत्तर के, नॉर्थ के, नॉर्थ ईस्ट के। इसके अलावा जो विलेज है उनमें भी घूम जा सकता, घुमा जा सकता है। इसके अलावा आप यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर आपको और भी अनेक संभावना दिख रही होगी पर्यटन की। तो इस तरह से आने वाले समय में हमें देखना है कि भारत किस तरह से जो जी ट्वेंटी की अध्यक्षता मिली है उसके अवसर को बनाने में मदद हो सकती है या सहायक हो सकता है। इसके बाद देखते हैं हम अगली खबर। इंडोनेशिया में माउंट सेमेरू ज्वालामुखी फटने से निकले राख में दबे कई घर। तो जी एस वन यानी ज्योग्राफी से जोड़कर देख सकते हैं। तो हम यहाँ पर मेन फोकस किस पे रखेंगे, तो ज्वालामुखी घटनाएं किस तरह से घटित होती है उस पर फोकस करेंगे, इसलिए हमने जी एस वन ज्योग्राफी से जोड़कर देखा है। बाकी हम इसके जो फैक्चुअल तथ्य उनको भी देख लेंगे। तो इंडोनेशिया के सबसे ऊंचे ज्वालामुखी माउंट सेमेरू के फटने से निकली राख में कई घर दब गए और एक पुल भी क्षतिग्रस्त हो गए हैं। उसके अलावा ये कहाँ पर आया है, तो ये पूर्वी जावा के हिस्से में आया है। ज्वालामुखी के लावे के साथ निकली राख के गुब्बारे के कारण कई गाँवों तक सूरज की रोशनी नहीं पहुंच पा रही। तो आप यहाँ पर इमेज से ही सब अंदाज़ा लगा पा रहे होंगे कि रोशनी किस तरह से आएगी अगर इतनी मात्रा में जो राख है वो निकली हुई है। उसके अलावा भारी वर्षा हो, होने के कारण क्या हुआ था कि जो माउंट सेमेरू है उसका जो शीर्ष का हिस्सा वो ढह गया था, जिसके बाद क्या हुआ कि ज्वालामुखी विस्फोट हुआ और विस्फोट होते ही चारों तरफ विषाक्त गैसें फैल गई और ज्वालामुखी का लावा बहकर पास की एक जो पास की एक जो नदी थी उसकी ओर आ गए हैं। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर इमेज में, आप इमेजों में देखिए तो आप देख पा रहे होंगे कि जो माउंट सेमेरू है उसमें भी किस तरह से जो राख है, जो राख के गुब्बारे हैं वो बाहर निकले, उसके अलावा जल वाष्प जो अन्य गैसें हैं वो बाहर निकली हुई हैं। आप देखिए इमेज को, चलो आप देखिए कि किस तरह से जो ज्वालामुखी घटना है, जो लावा है वो बाहर आ रहा है, धधकता हुआ लावा एक तरह से विस्फोट हो रहा है यहाँ पर। अब आप इमेज में आइए क्योंकि यहीं से ज़्यादातर प्रश्न हमारे बनेंगे। उसके अलावा आप देखिए कि लावा की जो घटना है या ज्वाला ज्वालामुखी घटना है वो किस तरह से घटित होती है। तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर कॉन्टिनेंटल क्रस्ट हो गई और एक ओशनिक क्रस्ट हो गई, और ये कौन सा क्षेत्र हो गया, तो ये मेंटल हो गया, ऊपरी मेंटल हो गया, और ये मैग्मा चैम्बर हो गया जहाँ से लावा बा, बाहर की तरफ आएगा। तो मैग्मा और लावा में बेसिक अंतर यही है कि जब मैग्मा अंदर रहता है यानी जो गलित पदार्थ रहता है मेंटल का उसको मैग्मा बोलते हैं, और जब बाहर आ जाता है तो उसको लावा बोलते हैं। तो आप देखिए ओशनिक क्रस्ट है, तो ये भारी होने की वजह से क्या हो रही है, तो जो कॉन्टिनेंटल क्रस्ट है उसके नीचे जा रही है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है, तो सबडक्शन जोन हो रहा है, तो यहीं पर जो ट्रेंच है उनका निर्माण होगा। तभी हम देखेंगे जो रिंग ऑफ फायर है वहाँ पर ट्रेंच का निर्माण क्यों हो रहा है। उसके अलावा आप देखिए यहाँ से जो मैग्मा है वो धीरे धीरे जो मेन वेंट है उसके थ्रू बाहर आ रहा है। अब हमने देखा होगा कि जो कुछ गीजर की तरह कार्य करते हैं, यानी जो नेचुरल गीजर की तरह कार्य करते हैं, तो आप देखिए यहाँ से जब लावा आएगा तो लावा आने की वजह से पानी है वो गर्म होगा, वो गर्म होने के बाद वाष्प के रूप में बाहर निकलेगा। तो मैं ऐसा दिखा प्रतीत होगा बाहर की सतह पर देखने पर यहाँ पर किसी ने गीजर लगाया हुआ है। उसके अलावा आप देखिए ये मेन वेंट हो गए, उसके अलावा ऊपर जैसे ही जैसे आएंगे तो यहाँ पर आपको क्रेटर दिखाई दे रही होगी, यहाँ पर वॉल्केनिक जो बम्स है वो दिखाई दे रहे होंगे। उसके अलावा देखिए यहाँ पर लावा का जो फ्लो होता हुआ दिखाई दे रहा है और ये जो एश के जो बादल है, क्लाउड है, वो दिखाई दे रहे होंगे आपको। अब इसी को आप एक अन्य इमेज में आइए, यहाँ पर आप समझने का प्रयास कीजिए, मैग्मा चैम्बर दिखाया गया है, किस तरह से लावा बाहर आ रहा है, जो विस्फोट हो रहा है, किस तरह से लावा फैल रहा है, किस तरह से राख है वो बाहर आ रही है, किस तरह से यहाँ पर आपको दिखाई दे रहे होंगे अन्य जो वेंट है वो दिखाई दे रही होगी। जो मेन वेंट जो हो जाती है उसके अलावा जो वेंट निकलती है उनको हम सेकेंडरी वेंट कहते हैं। अब एक अन्य इमेज में आइए, तो आपने यहाँ पर जो बेथोलिथ है, लेकोलिथ है, पेकोलिथ, सील, लेपोलिथ, उसके अलावा डाइक, सील, ज्वालामुखी और सेकेंडरी शंकु और लावा प्रवाह से बना पठार। तो ये कुछ शब्दावलियाँ जब आप इसको पढ़ेंगे ज्वालामुखी क्रियाएं तो वहाँ पर आप सुनने को मिलेंगे। तो आप यहाँ पर बस इनको एक बार ध्यान रखिए, क्योंकि प्रीलिम्स में डायरेक्ट प्रश्न पूछ सकता है कि जो फेकोलिथ है वो किससे संबंधित है, लेकोलिथ है वो किससे संबंधित है, डाइक है वो किससे संबंधित है, सील, लेपोलिथ, उसके अलावा डाइक से हमने बात करी ली, तो डायरेक्ट प्रश्न बन सकता है यहाँ से। अब हम ज्वालामुखी को समझने से पहले भारत जो पृथ्वी है उसके आंतरिक संरचना को देखिए। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे कि सबसे अंदर क्या हो जाता है तो इनर कोर, उसके ऊपर आउटर कोर, उसके ऊपर मेंटल। अब मेंटल है या और उसके ऊपर क्या हो जाता है तो क्रस्ट, तो क्रस्ट सबसे ऊपरी सतह हो जाती है। तो अब यहाँ पर आप देखिए तो यहाँ पर आपको ओशन दिखाई दे रहा होगा, उसके अलावा महाद्वीप दिखाई दे रहे होंगे। तो आप देखिए सबसे ऊपर क्या हो गया तो लिथोस्फीयर हो गया, जिसके अंदर क्या हो गया तो क्रस्ट और अपर मेंटल का जो मोस्ट सॉलिड पार्ट है उसको शामिल करके हुए क्या बनाया जाता है लिथोस्फीयर, माफ कीजिए हाँ लिथोस्फीयर। और उसके नीचे होता है एस्थेनोस्फीयर, यानी जो मेंटल का सबसे ऊपरी भाग होता है जो एक तरह से किस फॉर्म में होता है तो मेल्टन फॉर्म में होता है, यानी एक तरह से थोड़ा पिघला हुआ गला हुआ फॉर्म में होता है, तभी तो ये ऊपर की जो परत है लिथोस्फीयर इसके ऊपर एक तरह से तैरती रहती है। अब ये तो आपने आंतरिक संरचना देख ली पृथ्वी की। अब चलिए एक अन्य इमेज में, तो आप देखिए यहाँ पर एक लिथोस्फीयर हो गया और ये लिथोस्फीयर हो गया और नीचे हो गया एस्थेनोस्फीयर। तो आपने बात की थी कि ये एक तरह से मोल्टन फॉर्म में है क्या, जो लावा है, मैग्मा है। तो अब देखिए यहाँ पर जो लिथोस्फीयर है वो प्लेट है वो इसके ऊपर क्या करती है, फ्लोट करती रहती है। अब आप देखिए कि यहाँ पर दो प्लेटें दिखाई दे रही है, एक हो गई जो कॉन्टिनेंट यानी महाद्वीपीय प्लेट और दूसरा है ओशनिक प्लेट। तो आप देखिए कि जब ओशनिक जो प्लेट है वो भारी होती है, अब भारी होएगी तो नीचे जाएगी, अब नीचे जाएगी तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एक ट्रेंच का निर्माण होगा। तो आप देखिए यहाँ पर एक ट्रेंच दिखाई दे रहा है कन्वर्जेंट, यहाँ पर भी जो ओशन और जो कॉन्टिनेंट है वो जो प्लेटें आपस में जब टकराती है या कन्वर्जेंट होता है वहाँ पर क्या होता है, ट्रेंच का निर्माण होता है। ट्रेंच का निर्माण इसी वजह से होता है क्योंकि जो ओशनिक क्रस्ट है वो भारी होने की वजह से नीचे जाती है और जिसकी वजह से यहाँ पर एक ट्रेंच का निर्माण हो जाता है। आप देखिए यहाँ पर राइजिंग मैग्मा आपको दिखाई दे रहा होगा और यहीं पर ज़्यादातर भूकंप है, ज्वालामुखी है।
और यहाँ पर देखिए आपको एक तरह से जो माउंटेन्स है या पर्वत का निर्माण दिखाई दे रहा होगा, तो ये किस तरह के होते हैं, ये वलित पर्वत की तरह दिखाई देती है, यानी वलित पर्वत का निर्माण हो जाता है। तो हम यहाँ पर देखेंगे कि किस तरह से जो अमेरिका है उसमें रॉकी से, उसके अलावा दक्षिण अमेरिका में एंडीज का निर्माण होता है, तो ये इसी तरह से निर्माण होते हैं। उसके अलावा आप देखिए जब डाइवर्जेंट बाउंड्री होती है तो वहाँ पर क्या बनता है, तो ओशनिक रिज का निर्माण होता है। उसके अलावा यहाँ पर आप देखिए जब दूर जाती है तो हॉट स्पॉट है। उसके अलावा यहाँ पर देखिए transform fault at transform boundary की तरफ, तो इस तरह से ये घटनाएं घटित होती है। अब इसी को एक अन्य इमेज में आइए आप, तो हमने अभी बात की थी किसकी, माउंट सेमेरू की ज्वालामुखी की, तो वो कहाँ पे आया था, इंडोनेशिया में। तो ये जावा का द्वीप हो गया, यहाँ पर वो घटना घटित हुई थी। तो अब आप देखिए कि यहाँ पर आपको इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट दिखाई दे रही होगी, इसके उत्तर में आपको यूरेशियन प्लेट, उसके अलावा यहाँ पर आपको बीच में तो फिलीपींस प्लेट है वो किसके बीच में हो गई, तो यूरेशियन प्लेट और पैसिफिक प्लेट के बीच में हो गई। उसके अलावा पैसिफिक प्लेट के उत्तर में देखिए आपको तो जुआन डी फोका प्लेट दिखाई दे रही होगी, इसके पूर्व में देखिए तो कोकोस प्लेट, कोकोस प्लेट के दक्षिण में नाजका प्लेट, और उसके अलावा जो कैरिबियन प्लेट है वो North American plate, Cocos plate, उसके अलावा साउथ अमेरिकन प्लेट से इसकी जो सीमा है वो लग रही है। अब आप देखिए साउथ अमेरिका प्लेट होगी, इसके दक्षिण में स्कोटिया की प्लेट और नीचे अंटार्कटिका की जो प्लेट है वो आ जाती है। उसके अलावा अफ्रीका की प्लेट को देखिए, और ये अरेबियन प्लेट जो यूरेशियन प्लेट और अफ्रीका के प्लेट के बीच में बनी हुई है। तो अब हमने बात की थी माउंट सेमेरू की, तो वो इंडोनेशिया में आए, तो इंडोनेशिया में देखिए ये पैसिफिक प्लेट और जो इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट है, जो यूरेशियन प्लेट है, तो इनके बीच में क्या हो रहा है, तो कन्वर्जेंट हो रहा है। अब कन्वर्जेंट होगा तो क्या बात है, यहाँ पर एक ट्रेंच का निर्माण होगा, यहाँ पर जो ज्वालामुखी घटना है वो घटित होगी। उसके अलावा यहाँ पर आप देखेंगे भूकंप, सुनामी, सुनामी वो ज़्यादातर यहीं पर क्यों आती है, तो इसी की वजह से आती है, क्योंकि यहाँ पर जो प्लेटें हैं उनमें संचलन होता रहता है निरंतर, जिसकी वजह से इस क्षेत्र को रिंग ऑफ फायर भी कहते हैं। तो आप देखिए अब इसी को एक अन्य इमेज में आइए आप, तो आप यहाँ पर देखिए कि यहाँ पर आपको रिंग ऑफ फायर की दिखाई दे रही है, पैसिफिक ओशन हो गया, ये इक्वेटर हो गया। तो सबसे उत्तर में आपको देखिए कि अल्टूशियन ट्रेंच दिखाई दे रही है, उसके नीचे कुरिल ट्रेंच, जापान ट्रेंच, उसके अलावा बोनिन ट्रेंच, उसके अलावा आप नीचे आइए तो आपको दिखाई दे रही है रिक्यो ट्रेंच दिखाई दे रही होगी, फिलीपींस ट्रेंच, उसके अलावा मेरियाना ट्रेंच का आपने नाम सुना ही होगा। उसके अलावा आप नीचे देखिए तो आपको टोंगा ट्रेंच दिखाई दे रही होगी। तो ये कुछ महत्वपूर्ण ट्रेंच हो जाती है। इधर सुंडा ट्रेंच को देखिए आप, पेरू चिल्ली ट्रेंच दिखाई दे रही होगी, मिडल अमेरिकन ट्रेंच। तो यहाँ पर ट्रेंच का निर्माण ही क्यों हो रहा, मैंने बताया कि आपको जब दो प्लेटें आपस में कन्वर्जेंट होती है, यानी क्या होती हैं, अभिसारित, तब यह ट्रेंच का निर्माण होता है। अब एक अन्य इमेज में आइए, जब हमने ज्वालामुखी की बात की थी माउंट सेमेरू की इंडोनेशिया में, तो उसकी लोकेशन को देखिए। लोकेशन आप देख पा रहे होंगे कि ये इंडोनेशिया का देश हो गया, उसके अलावा आप देखिए सिंगापुर, मलेशिया, उसके अलावा ब्रुनेई दारुसलाम, और ये इंडोनेशिया के क्षेत्र हो गए। तो आप देखिए ये जो जावा हो गया, ये जकार्ता उसकी राजधानी हो जाती है बांडुंग, के जावा का ये पूर्वी क्षेत्र हो गया जहाँ पर जो माउंट सेमेरू जो ज्वालामुखी है वो अभी सक्रिय हुआ है, जिसकी वजह से यहाँ पर बहुत जो गैस के बादल है वो छा गए हैं, जिसकी वजह से यहाँ पर गाँव में जो धूप है, जो सूर्य की रोशनी वो पहुँच नहीं पा रही है। तो आप देखिए यहाँ पर अन्य क्षेत्रों को, ये क्रिसमस आइलैंड्स, ये कोकोस आइलैंड्स हो गया, उसके अलावा सुमात्रा वाला क्षेत्र हो गया, ये जावा सागर, तो जावा सागर के दक्षिण में और जावा द्वीप के उत्तर में क्या है तो जावा सागर है। उसके अलावा आप यहाँ पर देखिए मक्कासर सुलावेसी जो द्वीप है वो दिखाई दे रहा है, ये इंडोनेशिया का है, ये तिमोर लेस्ते दिखाई दे रहा होगा, बांडा आर्क। उसके अलावा यहाँ पर देखिए कालीमानतन, तो ये किसका क्षेत्र है, तो ये ये इंडोनेशिया का क्षेत्र है। उसके अलावा यहाँ पर देखिए यहाँ सारावाक क्षेत्र, तो ये मलेशिया का क्षेत्र हो जाता है। तो इस तरह से हम इसके मैप को भी देखना है ताकि कोई सा भी प्रश्न हमसे पूछे तो हम डायरेक्ट बना सके उसको। तो अब बढ़ते हैं अगली खबर पर। जलवायु परिवर्तन की चुनौती से खेती को बचाएगा सॉइल हेल्थ कार्ड। तो जी एस थ्री से जोड़कर देख सकते हैं, यानी क्लाइमेट चेंज से और एग्रीकल्चर से जोड़कर देख सकते हैं कि आने वाले समय में जलवायु परिवर्तन किस तरह से कृषि के लिए एक चुनौती बना हुआ है। तो खेती की सेहत जांचने के लिए सॉइल हेल्थ मिशन के दूसरे चरण की शुरुआत की गई है। देश के किसानों को दो चरणों में 22 करोड़ से अधिक सॉइल हेल्थ कार्ड बांटे जा चुके हैं। तो ऐसा किसने कहा? तो नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा इस तरह से। अब खेती की लागत घटाने के लिए फसलों में रासायनिक खाद और कीटनाशकों के अंधाधुंध प्रयोग को नियंत्रित करना होगा और इस बाबत किसानों को जागरूकता के लिए विशेष अभियान शुरू करने होंगे। मिट्टी के स्वास्थ्य प्रबंधन पर ध्यान देना होगा। मिट्टी की उर्वरक क्षमता के क्षरण और जलवायु परिवर्तन से कृषि क्षेत्र के समक्ष पैदा हुई चुनौतियों का सामना करना होगा। तो ऐसा कौन कह रहे हैं? तो नरेंद्र सिंह तोमर कह रहे हैं। इन्होंने कहा कि सतत विकास के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए हमें प्रयास करना होगा। मिट्टी में जैविक कार्बन की घटती मात्रा गंभीर चिंता का विषय है। इसके अलावा जैविक खाद के प्रयोग को बढ़ावा देना होगा, हमें प्राकृतिक खेती को प्रोत्साहन देना होगा। ये कुछ समाधान भी बता दिए और कुछ चुनौतियाँ थी वो भी बता दी कि किस तरह से हम इस चुनौतियाँ उनका समाधान कर सकते हैं। इन्होंने सॉइल मृदा स्वास्थ्य प्रबंधन योजना के तहत क्या किया जा रहा है तो वो भी बताया कि इसके तहत ढांचागत जो विकास है उसको बढ़ाया दिया बढ़ावा दिया जा रहा है। उसके अलावा सॉइल हेल्थ टेस्टिंग जो लेबोरेटरी से उनका निर्माण किया जा रहा है, मोबाइल लैब का निर्माण किया जा रहा है, मिट्टी लैब के साथ ग्राम स्तरीय सॉइल टेस्टिंग लैब का स्थापित किए जा चुके हैं। तो ऐसा इनका कहना है। तो इन सबसे क्या फ़ायदा होगा तो आप स्वयं अंदाज़ा लगाने का प्रयास कीजिए कि जो टेस्ट है, जो लैब है, वो मिट्टी की जो पोषक तत्व है उसकी जांच करेंगे तो उससे हमें क्या क्या पता मिलेगा। अब यहीं पर जो सम्मेलन हो रहा था उसमें आप देखिए जो पंजाब के कृषि मंत्री ने कहा गेहूं धान मॉडल ने बर्बाद की हमारी जीवन जमीन और भूजल को किया खत्म। तो ऐसा क्यों कहा पंजाब के कृषि मंत्री ने? तो हम देखेंगे कि क्यों कहा ऐसा उन्होंने। तो उन्होंने कहा कि पंजाब में गेहूं और धान की फसल चक्र को सिरे से खारिज करते हुए उन्होंने कहा कि हमें 20 साल पहले ही गेहूं और धान का जो फसल चक्र है उसे छोड़ देना चाहिए था। अब ऐसा उन्होंने इसलिए कहा क्योंकि जो हरित क्रांति के इस मॉडल ने न केवल उनकी उपजाऊ क्षमता यानी उपजाऊ ज़मीन पंजाब की को बर्बाद किया, बल्कि भूजल भी कम कर दिया है। और क्यों कम किया है? क्योंकि जो फसलें यहाँ पर लगाई गई थी हाई यील्ड वेराइटी जो सीड्स है तो उनके लिए क्या है, तो उनके लिए पानी की अधिक आवश्यकता की ज़रूरत थी, उनके लिए जो रासायनिक खाद है, कीटनाशक की उनकी ज़्यादा ज़रूरत थी। अब उनकी ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे तो उसका क्या फ़र्क पड़ेगा, तो ज़मीन की जो उर्वरक क्षमता है, जो उपजाऊपन है, वो खोने लग जाएगी। दूसरा है कि इससे पानी की अधिक उपयोगिता के कारण क्या होगा, तो भूजल की जो क्षमता है वो भी धीरे धीरे कम होने लग जाएगी। और उन्होंने क्या कहा, जो कृषि मंत्री थे पंजाब के, तो उन्होंने कहा कि कृषि के तरीके से कुदरत को पूरी तरह से नकार दिया गया है, जो हरित मॉडल अपनाया गया था। उसके अलावा अब उन्होंने कहा कि आने वाले समय में एक नया कृषि मॉडल हमें अपनाने की ज़रूरत है, जिससे क्या हो सके कि जो ज़मीन की उपजाऊपन है उसको बढ़ाया जा सके, भूजल की है उसे संरक्षित किया जा सके। तो उन्होंने कहा कि पंजाब सरकार आने वाले समय में एक कृषि नीति तैयार कर रही है, जिससे पंजाब की जो भौगोलिक स्थिति यानी ज्योग्राफिकल स्टेटस है, मिट्टी की सेहत है, फसलों और पानी की उपलब्धता को ध्यान में रखकर तैयार की जा सके। इसी को लेकर पंजाब सरकार एक नई नीति लेने लाने वाली, जिसमें इन चीज़ों पर ध्यान दिया जाएगा। कृषि वैज्ञानिकों, विशेषज्ञों और किसान संगठनों के साथ जो पंजाब सरकार है वो विचार विमर्श कर रही है। उसके अलावा उन्होंने कहा कि कृषि में खाद व कीटनाशकों के सीमा से अधिक प्रयोग के कारण लोगों की सेहत संबंधी समस्याओं का भी सामना करना पड़ रहा है। तो आप देख सकते हैं कि जो खबर है हमारे लिए कितनी महत्वपूर्ण है। यहाँ पर जिन शब्दावलियों का इस्तेमाल किया गया है उनका हम प्रयोग कर सकते हैं हमारी आंसर राइटिंग में। क्योंकि यहाँ पर जो प्रीलिम्स है उसमें जो ज़्यादातर प्रश्न नहीं पूछ सकते, लेकिन मेंस के लिए ये बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। अब आप देखिए पंजाब की जिसकी बात की, तो पंजाब को आप देखिए तो पंजाब की लोकेशन आप देख पा रहे होंगे, इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा किस देश के साथ लग रही है। तो आप देख पा रहे होंगे इधर पाकिस्तान, पाकिस्तान की किस राज्य के साथ, पंजाब के साथ लग रही है। ये अमृतसर, ये चंडीगढ़ इसकी राजधानी हो जाती है, हरियाणा की भी यही राजधानी है। अब इसकी पंजाब की जो सीमा है भारत के किन राज्यों से लग रही है, तो आप देखिए हिमाचल प्रदेश हो गया, इधर हरियाणा हो गया, इसके अलावा राजस्थान से इसकी सीमा लग रही है। तो इस तरह से हमें इसको देखना है। पंजाब की लोकेशन को देखिए, अब यहीं से हम देखेंगे कि किस तरह से जो नदियाँ हैं, जिसे पंच आब यानी पांच नदियों होकर निकलती थी, जिसकी वजह से पंजाब का नाम पड़ा हुआ है। तो आप देखिए पंजाब, तो इसकी सीमा इधर हमने बात नहीं की, बाकी इधर जम्मू कश्मीर से भी इसकी सीमा लग रही है, क्योंकि अब इसको एक यूटी बना दिया गया है। तो आप देखिए जम्मू कश्मीर हो गया, ये राजस्थान हो गया, उसके अलावा आप देखिए ये हरियाणा वाला क्षेत्र हो गया है, और इधर हमने हिमाचल प्रदेश की बात कर ही ली। तो आप यहाँ पे देखिए गोविंद सागर हो गया, तो किन दो राज्यों के बीच में अवस्थित है, तो एक पंजाब हो गया और एक हिमाचल प्रदेश के बीच में अवस्थित है। तो आप देखिए ये रावी नदी, इसके अलावा ब्यास, सतलज, ये कहाँ से होकर निकल रही थी, पंजाब से होकर निकल रही है। तो आप देखिए रावी और जो ब्यास है उसके बीच में कौन सा दोआब है, तो बारी दोआब है। उसके अलावा ब्यास और सतलज के बीच में कौन सा दोआब है, तो बिष्ट दोआब है।
उसके अलावा ये मालवा का प्लेन दिखाया गया है इधर। उसके अलावा सिरहिंद का जो मैदान है वो दिखाया गया है इधर। उसके अलावा इधर आप देखने का प्रयास कीजिए कौन कौन से क्षेत्र है, तो यहाँ पर आपको कटरदार यानी शिवालिक रेंज दिखाई दे रही होगी। तो ये कुछ जो क्षेत्र हैं पंजाब का जो शिवालिक हिमालय उससे भी छूता है। आप देख पा रहे होंगे कि जो पंजाब है, पंजाब का ज़्यादातर क्षेत्र किसमें आता है, तो ये एक तरह से मैदान वाले क्षेत्र में आता है। इसलिए यहाँ पर कौन सी फसलें करते हैं ज़्यादातर, यहाँ पर आप कृषि जो पंजाब का एग्रीकल्चर में भी उसमें देख लेंगे। तो आप देखिए यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा होगा, तो यहाँ पर आपको गेहूँ, उसके अलावा शुगर केन यानी गन्ना, मक्का, चावल, चिल्ली, कॉटन, कपास, उसके अलावा आलू, ग्राउंड नट, ऑयल सीड और तंबाकू, तो ये इनकी जो खेती है यहाँ पर की जाती है पंजाब में। अब पंजाब में यहाँ पर की जाती है, यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे तो यहाँ पर ज़्यादातर जो क्षेत्र है आपको उसके अलावा गेहूँ और जो चावल है उसका दिखाई देगा। तो जो यहाँ की जो जलवायु कंडीशन है वो इसको अलाउ नहीं करती, यानी यहाँ पर अब चावल चावल की अगर बुआई करेंगे तो उसके लिए ज़्यादातर क्या पानी की ज़रूरत पड़ेगी, और पंजाब में जो रेनफॉल है एनुअल रेनफॉल वो बहुत ही कम होता है, यानी उसके लिए उपयोगी नहीं है। लेकिन फिर भी यहाँ के जो किसान है वो चावल की खेती करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि यहाँ पर जो नदियों की वजह से यहाँ पर जो केनाल है यानी नहरों का निर्माण किया गया है, जिसकी वजह से क्या हुआ कि यहाँ पर जो किसान है उनको पानी की उपलब्धता हो गई और उसकी वजह से वो चावल की खेती करने लगे। अब इसका नुकसान क्या हुआ, तो इसका नुकसान ये हुआ कि नहरों की वजह से जो खेती करने लगे उससे क्या हुआ कि उनकी जो सेलिनिटी है, जो ज़मीन की जो सेलिनिटी है वो बढ़ने लगी, जिसकी वजह से क्या हुआ कि जम, जो ज़मीन की उपजाऊपन है यानी जो उसकी प्रोडक्टिविटी है वो धीरे धीरे कम होने लगी। दूसरा है हरित क्रांति का मॉडल अपनाने की वजह से क्या हुआ है कि यहाँ पर ज़्यादातर कीटनाशकों का, उसके अलावा जो पेस्टिसाइड है उनका इस्तेमाल किया है। उसके अलावा यहाँ पर जो ज़मीन यानी भूजल का अधिक दोहन करने की वजह से भी यहाँ पर जो समस्या है वो खड़ी हो गई। इसी वजह से यहाँ के जो किसान हैं आने वाले समय में, एक समय पर तो यहाँ के किसान समृद्ध हुआ करते थे, लेकिन आने वाले समय में यहाँ पर कुछ समस्या हमें देखने को मिल सकती हैं। तो हमने जो सॉइल हेल्थ कार्ड मिशन की बात की थी, तो अब देख लेते हैं कि इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं। अब यहाँ पर जो ऑब्जेक्टिव है वो क्या क्या है, तो इन्होंने कहा है कि जो हर साल, हर दो साल में किसानों को जो सॉइल हेल्थ कार्ड है वो वितरित किए जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पर इन्होंने बताया गया है कि जो न्यूट्रिएंट डिफिशियंसी होती है ज़मीन में तो उसको किस तरह से एड्रेस किया जा सके, यानी उसको किस तरह से किसानों को जागरूक किया जा सके। दूसरा है कि जो इस तरह की जो फर्टिलाइजेशन जो प्रैक्टिसेस यानी जो प्रथाएं उनको किस तरह से किया जा सके कि उसका ज़्यादा से ज़्यादा या ऑप्टिमम या सर्वोत्तम उपयोग किया जा सके। उसके अलावा है कि जो सॉइल टेस्ट है वो किया जाएगा, जिसकी वजह से क्या होगा जो न्यूट्रिशन न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट है यानी जो पोषक तत्व उनका प्रबंधन किया जा सकेगा, क्योंकि जब सॉइल टेस्ट करेंगे तो उससे हमें पता चल जाएगा कि किस पोषक तत्व की ज़मीन को कमी है या किसकी अधिकता है, ताकि हम उसके अनुसार जो रसायन है उनका इस्तेमाल कर सकें। उसके अलावा क्या है कि जो इसकी खाद की सही मात्रा का उपयोग करके खेती की जो लागत है उसको भी कम करना है, क्योंकि हमें जब पता चल ही जाएगा कि इस उर्वरक या पोषक तत्व की ज़मीन में कमी है तो हम उसी पोषक तत्व का इस्तेमाल करेंगे या उसी जो खाद है उसको प्रयोग करेंगे, जिसकी वजह से क्या होगा कि हमारी जो लागत है।
वो भी कम हो जाएगी। अब इससे क्या होगा कि अगर लागत कम होगी तो सीधी सी बात है कि जो किसान है उसकी इनकम में भी बढ़ोतरी होगी। दूसरा है कि उसके उत्पादन भी बढ़ोतरी हो सकती है। उसके अलावा इससे क्या होगा कि जो सस्टेनेबल फार्मिंग की, यानी जिसकी हम सतत खेती की बात करते हैं, उसको भी बढ़ावा देने में मदद हो सकती है। ये कुछ उसके ऑब्जेक्टिव्स हो गए हैं। आप यहाँ पर देखने का प्रयास कीजिए, ministry of agriculture and farmer welfare, government of India, soil health card advisory, यानी कुछ परामर्श दी गई है। तो यहाँ पर कुछ बताया गया है कि जो मृदा स्वास्थ्य कार्ड किसानों को उनकी खेत की मिट्टी की जो पोषक स्थिति है उसके बारे में जानकारी प्रदान करेगा। उसके अलावा मिट्टी के स्वास्थ्य, उसकी उर्वरकता में सुधार के लिए किस तरह के जो पोषक तत्व हैं उनकी खुराक की सिफारिश की जा सके, इस तरह की भी जानकारी मुहैया कराएगा किसानों को। उसके अलावा सॉइल हेल्थ कार्ड है वो पोषक तत्व आधारित जो एप्लीकेशन है उनको प्रोवाइड करवाएगा या उनकी जो जानकारी है वो किसानों को मुहैया कराएगा, जिसकी वजह से एक उचित खुराक है उसका इस्तेमाल किया जा सके ज़मीन के लिए। और जो न्यूट्रिएंट की जो कमी है, जो डेफिशिएंसी है, उन्हीं को वो खाद के रूप में प्रयोग कर सके ताकि जो उसकी लागत आती है उसको भी कम करने में मदद मिल सके। इसके अलावा इससे क्या फ़ायदा होगा, तो इससे इंटीग्रेटेड न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट है उसको प्रमोट किया जा सकेगा, यानी एकीकृत पोषक तत्व जो प्रबंधन है यानी मैनेजमेंट है उसको बढ़ावा दिया जा सकेगा। इसके अलावा इससे क्या होगा कि जो रासायनिक उर्वरक है उनकी खपत कम हो सकेगी। इसके अलावा इससे सतत कृषि है उसको बढ़ावा देने में भी मदद मिल सकेगी। तो ये सॉइल हेल्थ कार्ड के बारे में हो गया। तो इस तरह से हम इसको देखना था। हमारी आज की खबर तो यहीं समाप्त होती है। अब अंत में हम जो इंडोनेशिया की हमने बात की थी उसको देख लेते हैं, उसकी लोकेशन को गूगल मैप पे। तो ये हमारा प्यारा भारत हो गया। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये बंगाल की खाड़ी, ये अंडमान सागर हो गया। अब हमें इंडोनेशिया चलना है तो ये अंडमान सागर हो गया। अब हम अंडमान और निकोबार आइलैंड से चलते हैं। ये अंडमान सागर से होते हुए ये सुमात्रा हो गई, ये मलक्का जलसंधि हो गई। तो आप देख पा रहे होंगे मलक्का जलसंधि कितनी महत्वपूर्ण है। ये मलेशिया, ये सिंगापुर हो गया। अब आप यहाँ पर आइए तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जावा हो गया। तो जावा में देखिए जकार्ता राजधानी हो जाती है इंडोनेशिया की, ये बांडू। उसके अलावा आप यहाँ पर आइए तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे महत्वपूर्ण जो क्षेत्र दिखाया, मलंग दिखाया होगा। अब यहीं पर हम देखते हैं जो सेमेरू ज्वालामुखी की जो घटना घटित हुई है इंडोनेशिया में, तो आप देख पा रहे होंगे इसकी लोकेशन को देखिए आप यहाँ पर। अब इसका आप गूगल सैटेलाइट व्यू में देखने का प्रयास कीजिए तो आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर, ये देखिए यहाँ पर यहाँ दिखा रहा है ज्वालामुखी विस्फोट हुआ। तो आप इसको थ्री डी इमेज में देखने का प्रयास कीजिए तो आप देख पा रहे होंगे अब यहाँ पर इस तरह से जो राख है वो दिखाई दे रही है आपको यहाँ पर। और इसके उत्तर में आप देखने का प्रयास कीजिए तो आपको जावा सी दिखाई दे रहा होगा। और ये कौन से क्षेत्र में आ जाता है, तो पूर्वी जावा के क्षेत्र में आ जाता है।
अब इसी को आप अन्य इसमें मैप में देखने का प्रयास कीजिए तो आप देख पा रहे होंगे ये इंडोनेशिया। अब इंडोनेशिया के जो महत्वपूर्ण द्वीप है, ये सुमात्रा की हमने बात की, जावा की हमने बात की, उसके अलावा ये कालीमंतान है, इसको भी देखने का प्रयास कीजिए, कालीमंतन ये भी किसका इंडोनेशिया का क्षेत्र है, ये सुलावेसी, ये मक्कासर जलसंधि किसके बीच में, तो आप देख पा रहे होंगे इधर जावा सागर हो गया, इधर सेलेबस सागर हो गया, इन दोनों के बीच में किसको अलग करती है, तो जो ब्रुनेई आइलैंड से ये पूरा वाला द्वीप और इसको सुलावेसी, जो इन दोनों को अलग करने का काम करती है। उसके अलावा बांडा को देखिए, यहाँ मोलक्का मोलुक्का सागर दिखाई दे रहा होगा। उसके अलावा आप यहाँ पर देखिए ये बांडा आर्क दिखाई दे रहा होगा आपको। तो ये कुछ महत्वपूर्ण सी हो जाते हैं, ये सावु सावु सी हो गया है, ये सुम्बा हो गया, सुम्बा आइलैंड्स हो गया है। तो ये हमने जब क्रिसमस आइलैंड्स और कोकोस आइलैंड्स की बात की थी तो ये कोकोस आइलैंड्स और क्रिसमस आइलैंड हो गया है। अब ये जकार्ता है, इसको देखने का प्रयास कीजिए इसकी राजधानी को। तो ये साउथ जकार्ता हो गया, ये मस्जिद दिखाई दे रहा है यहाँ पर आपको, वेस्ट जकार्ता, नॉर्थ जकार्ता। जिस तरह से हमारे दिल्ली में south Delhi, north Delhi, north east Delhi है, जिस तरह से उसका विभाजन किया गया है, तो इसी तरह से जकार्ता को भी विभाजित कर दिया गया है। तो आप सैटेलाइट व्यू में देखने का प्रयास कीजिए जकार्ता को, आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जावा को। ये म्यूजियम दिखाया गया है, मोजा म्यूजियम। इस तरह से आप सैटेलाइट व्यू का, गूगल अर्थ का, गूगल मैप का अच्छे से इस्तेमाल कीजिए, आपकी ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ें आपको समझ में आ सके। तो ये जो इंडोनेशिया है किसके साथ इसकी सीमा छू रही है, तो अगर आप देखिए इंडियन ओशन से और जो पैसिफिक ओशन है उसके साथ इसकी सीमा लग रही है। और इसकी लोकेशन को भी देखने का प्रयास कीजिए, यहीं से इक्वेटर होकर निकल रही है, जिसकी वजह से यहाँ पर जो इक्वेटोरियल रेन फॉरेस्ट है, जो वर्षा वन है, वो अवस्थित है, जिसकी वजह से यहाँ पर आप देख पाओगे कि इतनी हरियाली ग्रीनरी आपको दिखाई दे रही होगी। इस तरह से हमें इसको देखना था। तो हमारा जो विश्लेषण है वो आज यहीं समाप्त करते हैं। धन्यवाद।